बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास के लिए सभी तरह के न्यूट्रिएंट्स की जरूरत होती है और अगर इसमें कमी आ जाती है तो जिसका इफेक्ट बच्चे के हेल्थ पर पड़ता है, बच्चे के डेवलपमेंट पर पड़ता है।
न्यूट्रिएंट्स में
जो सबसे कॉमन है वो है Vitamin D. अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे में Vitamin D की कमी है या फिर आपके डॉक्टर आपको बोलते हैं कि आपके बच्चे में Vitamin D की कमी है, तो इसे तुरंत ठीक करें, तुरंत इसका इलाज कराना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसके बारे में हम डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि Vitamin D की कमी क्या है। तो बच्चे या शिशु के शरीर में जब पर्याप्त मात्रा में Vitamin D नहीं होता है तो उसके शरीर में Vitamin D का लेवल डाउन होने लगता है। जैसे अगर बच्चे के ब्लड में Vitamin D का लेवल 50 नैनोमोल प्रति लीटर है तो इसे Vitamin D की कमी माना जाता है।
तो ये
जो आंकड़ा है वो एक रिसर्च से पता चला है और जबकि WHO का मानना है कि अगर बच्चे के ब्लड में 30 नैनोमोल प्रति लीटर अगर Vitamin D है से कम है तो ये Vitamin D deficiency में आता है।
इस कमी के कारण
कारण बच्चों में जैसे हड्डियां कमजोर होना, दौरे पड़ना या फिर जो मेंटली जो डेवलपमेंट बच्चे का होता है वो पूरे तरीके से बच्चे का विकास नहीं हो पाता है।
अब बात करेंगे
कि Vitamin D बच्चे के शरीर के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों माना जाता है?
Vitamin
Vitamin D एक न्यूट्रिएंट्स है जो खाने वाली चीजों से जो कैल्शियम मिलता है उसको एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। दूसरा बात है कि जब बच्चे के जो जैसे हार्ट की प्रॉब्लम होती है या फिर कोई इन्फेक्शन होता है या कुछ भी प्रॉब्लम होती है, उसको जल्दी ठीक करने में भी वो हेल्प करता है।
करता है।
जैसे Vitamin D की कमी हो जाती है तो बच्चों में रिकेट्स जैसी बीमारियां आ जाती हैं। जैसे रिकेट्स क्या होता है कि जो हड्डियां होती हैं वो सॉफ्ट होती हैं और वो स्ट्रॉन्ग नहीं होती हैं, जिसकी वजह से कई सारी ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है बच्चे को। इसलिए बच्चों के लिए Vitamin D बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
अब बात करते हैं
कि Vitamin D की कमी के क्या लक्षण हैं। वैसे तो ये जो लक्षण मैं बताने वाली हूँ ये हर बच्चे के अलग-अलग हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि ये सारे लक्षण आपके बच्चे से मिलते जुलते हो, और कुछ मिलते जुलते हो सकते हैं, कुछ हो सकता है इनमें से ना भी मिले। तो चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं कि कौन-कौन से लक्षण हैं जो बच्चों को Vitamin D की कमी से हो सकते हैं।
पहला जो
कारण है वो है मसल्स कमजोर होना, पेट दर्द होना और हड्डियां कमजोर होना, चिड़चिड़ापन, दौरे पड़ना, जैसे शरीर का ठीक तरह से विकास ना होना, जैसे निमोनिया, निमोनिया बार-बार होना, कलाई पे दर्द होना या फिर हड्डियों में दर्द होना, रीढ़ की हड्डी में दर्द होना, इस तरह की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। दूसरा जो Vitamin D की कमी होती है उसे और भी कई सारी ऐसी प्रॉब्लम होती है जो बच्चे को फेस करनी पड़ सकती है।
बात करते हैं
कि बच्चे में Vitamin D के क्या कारण है, क्योंकि आजकल Vitamin D बच्चों में बहुत ज्यादा ऐसे कॉमन हो गया है Vitamin D की कमी, क्योंकि ज्यादातर बच्चे जो है वो इंडोर गेम खेलते हैं, मोबाइल टीवी में ज्यादा बिजी रहते हैं और जो आउटडोर गेम है उन पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता है। और काफी सारे ऐसे स्कूल हैं जो ऐसी एक्टिविटीज बहुत कम कराते हैं जो बाहर होती हैं, जैसे ग्राउंड वगैरह में होती हैं, तो इस वजह से बच्चों में Vitamin D की कमी हो जाती है। तो चलिए जानते हैं कि क्या ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से बच्चों में Vitamin D की कमी होती है। तो सबसे पहला जो जो कॉमन कारण है जो सबको पता है वो है सनलाइट। सनलाइट प्रॉपर तरीके से बच्चे को नहीं मिलती है, जिसकी वजह से बच्चों में Vitamin D की कमी हो जाती है।
दूसरा कारण
कारण है कि जो बच्चे खा रहे हैं, हम जो भी बच्चे को खाने को दे रहे हैं उसमें बच्चे को पर्याप्त मात्रा में Vitamin D नहीं मिलता है, जिस वजह से भी बच्चों में Vitamin D की कमी हो जाती है।
थर्ड जो
रीजन है वो है कि खाने से पर्याप्त मात्रा में Vitamin D एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है, इसकी भी समस्या एक हो सकती है बच्चों में Vitamin D.
नेक्स्ट
जो रीजन है वो है कि बच्चे ऐसी कुछ दवाएं खाते हैं या कुछ ऐसी चीज खाते हैं जिससे क्या है कि Vitamin D को बदलने का या उसमें ऐसी क्षमता जो है वो उसको रोकने का कार्य करती है, जिसकी वजह से बच्चों में Vitamin D की कमी हो जाती है।
अगला जो कारण
कारण है वो कि किडनी और लीवर का Vitamin D का सक्रिय रूप में परिवर्तन परिवर्तित ना कर पाना भी एक Vitamin D की समस्या हो सकती है बच्चों में।
अब बात
कहते हैं कि क्या ऐसे उपचार हैं जिससे Vitamin D की कमी को पूरा किया जा सकता है। तो जो मेन कारण है वो यही है कि बच्चे को पर्याप्त मात्रा में Vitamin D दें, जिससे बच्चों में Vitamin D की कमी ना हो। सनलाइट बच्चे को देनी चाहिए जिससे बच्चों में Vitamin D की कमी ना हो। एक टाइमिंग होनी चाहिए, जैसे हम सही टाइम पे अगर सनलाइट का सनलाइट लेते हैं तो उसका एक अलग इम्पैक्ट पड़ता है, और अगर हम देखते हैं पूरे दिन धूप में बैठे रहते हैं तो फायदे की जगह हमें कई सारे ऐसे नुकसान भी हो जाते हैं। तो एक सही टाइमिंग आपको ध्यान रखनी है अपने बच्चे को Vitamin D देने के लिए या फिर सनलाइट लेने के लिए। कुछ बातों का हमें ध्यान रखना है, क्या क्या चीजें करनी है, चलो उसके बारे में बात। पहला जो कारण बताया है सनलाइट का, वो तो है ही, वो तो सबको पता है कि Vitamin D सनलाइट से मिलती है। तो इसका एक सेपरेट वीडियो भी मैंने ऑलरेडी चैनल पे बनाया हुआ है कुछ आपसे आज से कुछ दिन पहले, तो वो भी आप देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और आई बटन पे भी मिल जाएगा। दूसरा जो कारण है बच्चे, दूसरा जो तरीका है बच्चों को Vitamin D देने का वो है जैसे अंडे का जो येलो पार्ट होता है वो आप दे सकते हैं बच्चे को, जिससे बच्चे में Vitamin D की कमी नहीं रहेगी, वो पूरा किया जा सकता है। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आप दे सकते हैं। तीसरा है, अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आप मछली खिला सकते हैं बच्चे को, जिससे Vitamin D बच्चे को अच्छी क्वांटिटी में मिलेगा। तीसरा है कि आप मशरूम खिला सकते हैं, आप बच्चे को सही क्वांटिटी में मिल्क दे सकते हैं, दही दे सकते हैं। इन सारी चीजों में Vitamin D होता है जिससे बच्चों में Vitamin D की कमी को पूरा किया। अगर आपका बच्चा सॉलिड लेना स्टार्ट कर दिया है तो उसे आप जैसे अनाज दे सकते हैं, अनाज में आप दालें दे सकते हैं, दालों में प्रोटीन होता है, Vitamin D होता है।
जैसे अगर
फ्रूट्स दे सकते हैं, उसमें भी Vitamin D होता है, कई सारे ऐसे फ्रूट्स हैं। दूसरा है, अगर आप सप्लीमेंट्स का यूज करते हैं जैसे टैबलेट्स या फिर सिरप वगैरह का यूज करते हैं, जैसे आप बच्चों को सिरप दे सकते हैं। जैसे जब बच्चा पैदा होता है तो डॉक्टर कहते हैं कि लगभग एक साल तक बच्चों को ये Vitamin D3 हमें देना है, कंपलसरी है कि 10 एम एल या जितना भी आपके डॉक्टर बताए, जैसे 10 एम एल या 12 एम एल, 15 एम एल, जो भी आपके डॉक्टर बताएं, 8 एम एल, 10 एम एल, वो आप बच्चे को रेगुलर दीजिए। एक साल तक तो कंपलसरी माना ही जाता है। जैसे डॉक्टर कहते हैं कि अगर आपके बच्चे का एक साल में कंप्लीट वो नहीं हो पाया, जैसे Vitamin D की कमी एक साल के बाद भी दिख रही है, तो डॉक्टर कहते हैं कि इसकी जो क्वांटिटी है वो हम बढ़ा देते हैं और, और जो टाइमिंग है वो भी बढ़ा देते हैं। जैसे एक साल के बाद भी फिर बच्चे को दिया जाना चाहिए या डॉक्टर देते हैं, या फिर उसकी क्वांटिटी भी डबल कर देते हैं।
तो इस तरह से भी सप्लीमेंट से भी बच्चे का vitamin D कंट्रोल किया जा सकता है, vitamin D को ठीक किया जा सकता है, तो आप इनका भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जैसे सप्लीमेंट्स का यूज़ करते हैं, जैसे खाने वाली चीज़ें हैं वो तो नॉर्मल है, वो तो आप कभी भी खिला सकते हैं, ये सनलाइट वगैरह वो आप दे सकते हैं। लेकिन अगर सप्लीमेंट्स का यूज़ करते हैं जैसे सिरप वगैरह या टैबलेट्स वगैरह का यूज़ करते हैं तो आप डॉक्टर से पूछ कर ही करें, अपने मन से बिल्कुल ना करें, क्योंकि अगर डॉक्टर को लगेगा कि आपके बच्चे में जैसे Vitamin D की कमी है तो पहले तो वो टेस्ट कराएंगे Vitamin D का, और उसमें अगर आता है कि हाँ ये कमी है या फिर वो कहेंगे नॉर्मल है, जैसा भी डॉक्टर कहें तो उस हिसाब से वो आपको वो सप्लीमेंट देने के लिए बोलेंगे कि बच्चे को आपको ये सिरप देना है या ये टैबलेट देना है, ये मतलब डॉक्टर ही आपको क्लियर बताएंगे कि आपको क्या देना है। तो अपने मन से आप बिल्कुल भी मत लेना, डॉक्टर से पूछ के ही लेना। डॉक्टर जब टेस्ट करेंगे तभी उनको पता चलेगा। जब आपके डॉक्टर बार बार आपको बोल रहे हैं कि Vitamin D की कमी है बच्चे में, तो उनसे ही आप कोई सिरप वगैरह कुछ भी ऐसा लिखवा लीजिए जो आप बच्चे को रेगुलर देते रहें।
जैसे
Vitamin D हम बच्चे को ज़्यादा देने लगते हैं तब भी ये प्रॉब्लम है। Vitamin D जब बच्चे के शरीर में ज़्यादा हो जाता है, बच्चों में Vitamin D टॉक्सिसिटी हो सकता है, जिसकी वजह से भी क्या होता है कि कैल्शियम बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करने लगता है, ये सारी प्रॉब्लम आने लगती है। तो बच्चों को ज़्यादा Vitamin D भी नहीं देना चाहिए और एक सही मात्रा में क्वांटिटी, एक सही मात्रा में हमें बच्चे को Vitamin D देना चाहिए जो आपके डॉक्टर आपको क्लियर बताएंगे। Vitamin D ज़्यादा देने से क्या होता है कि जब ब्लड में कैल्शियम का लेवल जब बढ़ने लगता है तो उस टाइम क्या होता है कि जो लीवर है और जो लंग्स हैं उनमें कैल्शियम जमा होने लगता है।
उस टाइम
क्या होता है कि जैसे बच्चों को किडनी स्टोन का प्रॉब्लम हो जाता है या फिर किडनी में प्रॉब्लम आने लगती है, किडनी डैमेज होने लगती है, या फिर क्या होता है कि जो बच्चे के जो माइंड है उसमें भ्रम की स्थिति पैदा होने लगती है। इस टाइप की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है अगर Vitamin D की जैसे ज्यादा क्वांटिटी हम बच्चे को दे देते हैं उस टाइम पे।
जब
बच्चे के शरीर में कैल्शियम ज्यादा होगा तो बच्चे को जैसे स्टोन का प्रॉब्लम, जैसे मैंने बताया स्टोन का प्रॉब्लम हो सकता है, बच्चे को उल्टी आ सकती है या बच्चे को भूख नहीं लगेगी, बच्चे का माइंड बार बार चेंज होगा, इस टाइप की प्रॉब्लम बच्चे को हो सकती है।
बच्चे का
वेट कम हो सकता है, बच्चे को वीकनेस आ सकती है, ये सारी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती हैं। अगर Vitamin D की कमी आपको डॉक्टर बोलते हैं कि आपके बच्चे में Vitamin D की कमी है तो उसको पूरा करने की कोशिश करिए, खाने के थ्रू करिए, अनाज के थ्रू करिए, जैसे दालों के थ्रू आप कर, कर सकते हैं। आप बच्चे को रोटी, बाजरा, इस टाइप की चीज़ें आप दे सकते हैं, फ्रूट्स दे सकते हैं, धूप दिखा सकते हैं। अगर नॉनवेज खाते हैं तो मछली दे सकते हैं, अंडा दे सकते हैं, बनाना दे सकते हैं। इस टाइप की जो चीज़ें हैं वो बच्चे को दीजिए ताकि बच्चे के में Vitamin D की कमी ना रहे। अगर रहती भी है तो डॉक्टर से कोई सिरप आप लिखवाइए जो बच्चे को साथ में खाने के साथ साथ वो सिरप भी बच्चे को दीजिए ताकि सही क्वांटिटी में उसको Vitamin D मिले और उसका अच्छे से मानसिक विकास हो, शारीरिक विकास हो, जिससे उसकी अच्छी ग्रोथ हो, अच्छी डेवलपमेंट हो और दिमाग का विकास काफ़ी अच्छा हो। क्योंकि Vitamin D की कमी से बच्चों में ऑटिज्म का रिस्क ज़्यादा रहता है। आजकल आपने देखा होगा कि काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जिनमें ऑटिज्म बहुत ज़्यादा हो रहा है। मैंने एक दो बच्चे ऐसे देखे हैं जिनमें ऑटिज्म का प्रॉब्लम रहता है, ऑटिज्म बीमारी का। तो ऑटिज्म पे भी एक ऑलरेडी वीडियो चैनल पे पड़ी हुई है, आप वो भी देख सकते हैं। अगर आपके बच्चे को ऑटिज्म है या फिर आपने ऐसा कुछ पहले नहीं सुना है तो उसके लिए आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखिए ताकि आपको ऑटिज्म के बारे में काफ़ी सारी जानकारी आपको मिल सके। तो अगर इस वीडियो से आपने कुछ सीखा है तो वीडियो को एक लाइक देना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए पेरेंटिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।